अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, welcome back with another video of capital smart city. आज के इस वीडियो में capital smart city में आपको Overseas East Sector A के हवाले से एक्सप्लेन करूंगा कि सेक्टर ए में इस वक्त डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है as of first week of July 2023। अब जुलाई में देखा जाए तो ये प्लॉट जितने सेक्टर ए में हैं तमाम के तमाम प्लॉट जो हैं वो पोजेशनेबल हैं और तमाम के तमाम प्लॉट सोल्ड आउट हैं। हार्डली इस ब्लॉक में तकरीबन को दो या तीन प्लॉट अवेलेबल होंगे जो सोसाइटी ने रिसेंटली ऑफर किए हैं कि आप थर्टी परसेंट पेमेंट पे प्लॉट पे करके प्लॉट प्रोक्योर कर सकते हैं अलॉन्ग विद प्लॉट नंबर और आप उसे possession ले सकते हैं। याद रहे कि इस ब्लॉक में दो स्ट्रीट्स ऐसी हैं जिस पर विलास बने हुए हैं ऑलरेडी, जो सबसे फ्लैगशिप विलास हैं दो दो कनाल के, वो एक स्ट्रीट है स्ट्रीट नंबर वन जिस पर बने हुए हैं। और इसके साथ साथ बाकी जो प्लॉट्स हैं उन पर ऑलरेडी मेंबर्स ने, आपको राइट साइड पे घर भी नज़र आ रहा होगा, अपनी मर्ज़ी से अपने प्लॉट पे कंस्ट्रक्शन भी कर सकते हैं। और सोसाइटी ने जो गोल्फ कोर्स के अंदर विलास बनाने हैं जिसमें दस मरला के विलास हैं, दो विलास, इसके अलावा आपके पंद्रह मरला के दो विलास हैं और एक कनाल के दो विलास हैं जो ऑलरेडी सोसाइटी ने वहाँ पर मॉडल जिन के तैयार करके मुकम्मल और विजिट पर्पज़ जो मेंबर्स ने ख़रीदने हैं वहाँ पर, तो उनके मॉडल विलास वहाँ पर तैयार करके रखे हुए हैं। राइट ना जो यहाँ पे स्ट्रीट नंबर थ्री के प्लॉट्स देखते हैं, स्ट्रीट नंबर थ्री पे जितने प्लॉट्स बनते हैं तमाम के तमाम प्लॉट पोजेशनेबल हैं। और ये एक स्ट्रीट है जो एंड टू एंड ओपन है, यानी कि दोनों साइड से कनेक्टिविटी है इसकी मेन रोड के साथ। और इस स्ट्रीट और इस लेन फोर के साथ जितने प्लॉट्स हैं वो तमाम के तमाम प्लॉट्स हैं ऑलरेडी मुकम्मल प्रिक्योर्ड हैं, इसमें कोई स्ट्रीट में प्लॉट अवेलेबल नहीं है। याद रहे कि स्मार्ट सिटी में ये जो ब्लॉक है इसकी लोकेशन दो लिहाज से बहुत अहम है। वो मैं आगे गूगल अर्थ पे जब एक्सप्लेन करूँगा तो इंशाल्लाह मैं उसकी डिटेल सारी आपको गूगल अर्थ पे एक्सप्लेन कर दूँगा कि क्यों अहम है। नंबर वन, तो ये जो ब्लॉक है इसकी हम पहले चार साइड्स की बात करते हैं। इसकी नॉर्थ साइड पे बात करें, सामने वाली ऊपर वाली साइड पे, तो आपका लीनियर पार्क है, दो सौ चौदह फुट का रोड है और सेंटर में लीनियर पार्क है, प्लस स्मार्ट स्टेम स्कूल है। अगर हम बात करें इसकी नॉर्थ साइड के अलावा ईस्ट साइड की, तो वहाँ पे एक सौ अस्सी फुट का रोड और उसके साथ बाद में रोड क्रॉस करने के अपोजिट साइड पे फ्लावर शो पार्क है जो टू हंड्रेड सिक्सटी कनाल का है। इसके अलावा हम बात करें इसकी वेस्ट साइड पे, अब वेस्ट साइड पे देखें तो आपको दोबारा लीनियर पार्क मिलता है और अगर हम देखें दोबारा साउथ साइड पे, तो साउथ साइड पे नीचे दोबारा वन एटी फीट रोड है। तो ईस्ट और साउथ साइड पे दो वन एटी फीट के रोड्स प्लस पार्क्स। सबसे इंपॉर्टेंट बात ये नहीं है कि दो साइड से रोड्स हैं, दो साइड से बड़े लीनियर पार्क हैं। इंपॉर्टेंट बात ये है कि ये जो गोल्फ कोर्स के साथ सबसे नज़दीकी ब्लॉक है, प्लस जो एम टू motorway interchange से सबसे नज़दीकी ब्लॉक होगा, this block is one of those block, क्योंकि इस ब्लॉक की एक्सेस जो है वो काफ़ी ज़्यादा आसान होगी इंटरचेंज से और गोल्फ कोर्स के साथ तो बिल्कुल एडजस्टमेंट ये ऑलरेडी है ही। अब इसके गोल्फ कोर्स की इंपॉर्टेंस इसलिए कि जब गोल्फ कोर्स में सोसाइटी ने फ्यूचर में विलास लॉन्च करने हैं अभी आने वाले दिनों में, तो उन विलास की जो प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव होगी, क्योंकि सोसाइटी ने अगर लेट से जी ढाई तीन अरब दे के गोल्फ कोर्स का सिर्फ डिज़ाइन और सारी इसकी वो जो मैनेजमेंट है वो एक इंटरनेशनल कंपनी से करवाई है, तो जाहिर सी बात है जो अंदर विलास बेचेंगे वो भी उसी तरह करोड़ों के रेट पे होंगे। अगर वहाँ पे लेट से जी एक स्ट्रीट के बाद प्लॉट दस मरला घर का रेट है फॉर एग्जांपल जी चार करोड़ या पाँच करोड़ या छः करोड़, तो क्या उस रोड के इस तरफ जो घर का रेट होगा क्या आपके ख्याल में फिर भी डेढ़ करोड़ या दो करोड़ होगा? ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। यहाँ पे घर के रेट्स भी जो रेजिडेंशियल विलास होंगे प्लस जो प्लॉट्स होंगे उनके रेट्स में बहुत इजाफा होगा। तो इस डील में या इस थर्टी परसेंट प्रोक्योरमेंट में आप जो प्लॉट प्रोक्योर कर सकते हैं उस प्लॉट में आप तो नंबर वन तो possession तो ले ही सकते हैं, वो तो आपके लिए कोई सेकंड थॉट है ही नहीं। लेकिन उसके साथ साथ आप possession लेने के साथ साथ आप यहाँ पे उसको इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से भी यहाँ पे रख सकते हैं, क्योंकि फ्यूचर में जाके इस ब्लॉक में ऑलरेडी आपको घरों के स्ट्रक्चर नज़र आ रहे हैं। दो दो कनाल के तकरीबन तेरह विलास बन चुकी हैं, इसके अलावा पंद्रह मरला के दो, कनाल का एक, दस मरला के तीन विलास सोसाइटी ने दो विलास अपने बनाए हैं और तीन विलास सोसाइटी में मेंबर्स जो अपने प्लॉट पे possession लेके खुद कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं। तो उस लिहाज से इस ब्लॉक में इन्वेस्टमेंट जो है वो बड़ी वाइबल है। अब इसमें दूसरी इंपॉर्टेंट बात है कि आप इन्वेस्टमेंट में देखें तो मैंने एक्सप्लेन कर दिया आपको, लिविंग पॉइंट ऑफ व्यू से आपको जो एडवांटेज मिलता है, पहला तो आपके घर के सराउंडिंग में जो लैंडस्केपिंग है बहुत अच्छी है, golf course, linear parks, important बात। उसके अलावा आपके घर से स्कूल जो वॉकिंग डिस्टेंस पे है और जामिया मस्जिद जो वॉकिंग डिस्टेंस पे है, तो यही तीन चीज़ें नेसेसिटीज़ होती हैं, कमर्शियल, स्कूल, जामिया मस्जिद, तीनों जो है आपके वॉकिंग डिस्टेंस पे हैं। और सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी चीज़ होती है घर के लिए वो होता है बच्चों की तालीम, स्कूल के एक्सेस। तो स्कूल के एक्सेस जो है वो बिल्कुल सामने बनती है, तो उसमें स्मार्ट स्टेम नेटवर्क में आप अपने बच्चे की तालीम जो है उसका बंदोबस्त भी कर सकते हैं। राइट now street three की फुटेज देख सकते हैं। स्ट्रीट थ्री की फुटेज में अक्रॉस the road जाती है, यानी ब्लॉक के सेंटर से गुजर के दोनों साइड को टच करती है। अब मैं आपको गूगल अर्थ लोकेशन पर तमाम चीज़ें एक्सप्लेन करता हूँ और उसके बाद मैं आपको डिटेल से आगे जाके एक्सप्लेन कर दूंगा कि इसमें इन्वेस्टमेंट क्यों फीजिबल है और इसमें लिविंग पॉइंट ऑफ व्यू से क्या एडवांटेज मिलता है मेंबर्स को जो यहाँ पे प्लॉट खरीद के रहना चाहते हैं। इस वक्त अपने में capital smart city का मास्टर प्लान देखते हैं। मास्टर प्लान में जो आज की वीडियो जिस ब्लॉक के हवाले से स्पेसिफिकली वो ये वाला ब्लॉक बनता है, Overseas East का सेक्टर ए। जैसे कि मैंने वीडियो के स्टार्ट में एक्सप्लेन किया था कि इस ब्लॉक की लोकेशन क्यों अहम है। नंबर वन तो गोल्फ कोर्स से सिर्फ इसका एक रोड का फ़र्क है, यानी एक स्ट्रीट से ऑपोजिट साइड पे जाएं एक रोड के 180 फीट वाइड रोड से, तो आपके गोल्फ कोर्स के प्रीमिसेस हैं। तो नंबर वन एडवांटेज तो ये आता है। राइट साइड पे सारा इसके, मैं इसको मेन मास्टर प्लान की जगह मैं आपको सिर्फ ईस्ट का मैप दिखाता हूँ तो आपके लिए चीज़ें मज़ीद क्लियर हो जाएँ। राइट साइड पे इस ब्लॉक के जो है मेन पार्क आता है। ये ब्लॉक ए की आप राइट now जो गूगल अर्थ इमेजेस है वो देख सकते हैं। ये ब्लॉक ए के लेट से एलिवेशन की बात करें तो अच्छा एलिवेटेड ब्लॉक है, इसमें ऐसा कोई डिप्रेशन का आंसर नहीं है। वहाँ से भाई इस साइड पर जहाँ पे स्कूल और लीनियर पार्क की जगह आती है, बट डजेंट मैटर क्योंकि वो प्राइवेट प्रॉपर्टीज़ नहीं है, पब्लिक प्रॉपर्टीज़ नहीं है, सोसाइटी smart city की अपनी प्रॉपर्टीज़ हैं। अब इस ब्लॉक की लोकेशन की बात करें तो इस ब्लॉक की मैंने स्टार्ट में बात की थी कि दो साइड पे मेन रोड्स हैं। एक तो राइट साइड पे आपका आर वन रोड है जिसकी विड्थ है वन एटी फीट। अगर मैं आपको मैप के साथ एक्सप्लेन करता जाऊँ, ये जो रोड है आर वन, इसकी विड्थ है वन एटी फीट इस रोड की, जिसको आप देख सकते हैं। ये आप एक्सेस पॉइंट वन से डायरेक्ट इस्तेमाल कर सकते हैं और एक्सेस पॉइंट टू से भी इस्तेमाल कर, थ्री से भी, सॉरी, वन एक्सेस ये है और थर्ड एक्सेस ये है, तो दोनों से एक्सेस मिलती है यहाँ पे। और जब इंपॉर्टेंट बात है एक्सेस जो मेन एम टू मोटरवे से है वो मैं आगे एक्सप्लेन करता हूँ। अब इसमें इस ब्लॉक पे इस साइड बैक साइड पे भी 180 फीट वाइड रोड है, इस साइड पे 180 फीट वाइड रोड है। दो साइड पे जो पार्क्स हैं, वो जो पार्क्स हैं वो लीनियर पार्क्स हैं, 50 फीट का रोड है, फिर 120 फीट वाइड पार्क, फिर 50 फीट का रोड, तो ये आपका बन गया एक लीनियर पार्क। इस साइड पे आ जाएँ, 200 फीट 14 फीट का लियाकत अली रोड और इसमें सेंटर में 120 फीट लीनियर पार्क जो है वो मौजूद है और सामने एफ वन ई स्कूल और ये कमर्शियल मार्केट के प्लॉट्स हैं। अब सोसाइटी के पास जो इन्वेंट्री है उसमें ये जो ब्राउन बॉक्सेस नज़र आ रहे हैं, इनमें से तीन प्लॉट्स ऐसे हैं जो विला अवेलेबल हैं जो रिजर्व थे विलास के लिए। अब इन प्लॉट्स में अच्छी बात है कि आप सिर्फ थर्टी परसेंट पेमेंट पे आप प्लॉट्स का possession ले सकते हैं और प्लॉट्स का possession यहाँ पे आपको थर्टी परसेंट पेमेंट के साथ with plot number with proper allocation मिलेगा। ये तो हो गया ओवरऑल मैप की बात। अब मैं दोबारा गूगल अर्थ पे आता हूँ। अब ये इस साइड पे पार्क, इस साइड पे पार्क है, ये आपको पार्क इस साइड बन गया है, इस साइड पे भी काम हो रहा है पार्क पे, आपको ये मशीनें काम करती हुई नज़र भी आ रही हैं। अब राइट साइड पे ये जो विलाज हैं, ये सारे विलाज जो हैं ऑलरेडी सोसाइटी की तरफ से सोल्ड आउट हैं और उनका सितंबर में possession है। अब इस ब्लॉक के अक्रॉस स्ट्रीट जाते हैं तो ये हॉस्पिटल की बिल्डिंग है और ये सूक की बिल्डिंग है और ये यहाँ पे ग्रैंड जामिया मॉस्क Overseas East बन रही है ये सारे प्लॉट पे। अगर मैं प्लॉट का एरिया देखूँ कितने एरिया पे ये मस्जिद बना रहे हैं तो उससे आपको आइडिया हो जाएगा। ये जामिया मॉस्क जो है इसका एरिया बनता है तकरीबन सेवन एकड़्स। अगर आप इसको कनाल्स में देख लें, इसमें I think canals का ऑप्शन नहीं आता, सेवन एकड़्स को देख लें तो सेवन एकड़ पे अगर सोसाइटी की तरफ से मस्जिद बनाई जा रही है तो डेफिनेटली सोसाइटी जो है इस ब्लॉक के लिए कितना सीरियस है आप उससे अंदाज़ा लगा सकते हैं। 56 कनाल की बिल्डिंग बनती है ये वाली, और 56 कनाल की बिल्डिंग के साथ साथ यहाँ पे आगे ये 280 कनाल का पार्क है, यानी इस ब्लॉक से एक्सेस पे आप इस तरफ पार्क है, इधर पार्क है, इधर पार्क है और बैक साइड पे तो गोल्फ कोर्स है ही। ये गोल्फ कोर्स के अंदर जो विलाज अभी स्टार्ट होने हैं उसकी प्रीमिसेस हैं। और इसके साथ साथ ये मैंने आपको स्कूल का एक्सप्लेन कर दिया कि ब्लॉक के बिल्कुल वॉकिंग डिस्टेंस पे, यानी अक्रॉस the road जो है वो आपका स्कूल आता है, स्कूल की बिल्डिंग। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपने ज़ाहिर सी बात अगर यहाँ पे घर बनाना है तो आपके बच्चों की एजुकेशन जो सबसे प्राइमरी फोकस है होगा आपका डेफिनेटली जो भी यहाँ पे रहेंगे आके, तो उस लिहाज से ये आपको काफ़ी एडवांटेज मिलता है कि वॉकिंग डिस्टेंस पे स्कूल, वॉकिंग डिस्टेंस पे मस्जिद, ये ब्लॉक के मैं मेम्बर्स के लिए बात कर रहा हूँ, वॉकिंग डिस्टेंस पे पार्क एंड वॉकिंग डिस्टेंस पे कमर्शियल मार्केट। लेकिन जैसे क्लास थ्री मार्केट है उसके प्लॉट्स ये हैं, यहाँ भी ज़ाहिर सी बात है कि कमर्शियल एक्टिविटी होगी, बट मेन जो कमर्शियल एक्टिविटी है यहाँ से अगर आपको कोई रेस्टोरेंट चाहिए, कोई ब्रांड जहाँ से आपने कोई शॉपिंग करनी है, वो एरिया यहाँ पे है। और सबसे बड़ी बात कि लामायर जो फ्यूचर में जाके smart city का मेन पंच लाइन होगी किसी भी और सोसाइटी के मुकाबले में, सोसाइटी के पास ऑलरेडी हज़ारों कनाल का डैम मौजूद है और डैम के सराउंडिंग में सोसाइटी जो कमर्शियल एक्टिविटी जनरेट करेगी डेफिनेटली वो अपनी मिसाल आप होगा, क्योंकि पाकिस्तान में आपको इस तरह से वाटर बॉडी में स्पेसिफिकली Islamabad के अंदर एक तरफ से आपको 360 डिग्री में पहाड़ों का व्यू, मैं आपको ज़रा जूम आउट करके दिखाता हूँ, ये एलिवेशन है smart city की। अब इस एलिवेशन में देखें तो इस तरफ आपको पहाड़ों का व्यू मिलता है और इस तरफ आपको सामने वाटर बॉडी मिलती है, यूँ देख लें। इस तरफ सामने पहाड़ों का व्यू अक्रॉस the motorway, ये सारी मोटरवे येलो लाइन जो है बीच में, ये सारी मोटरवे की लाइन है और मोटरवे के साथ ऑपोजिट साइड पे आपका सारा जो है पहाड़ आते हैं। इससे बड़ी बात कि ये ब्लॉक के प्रीमिसेस हैं और सामने ये साइड वाटर बॉडी आती है। अगर मैं थोड़ा सा मज़ीद जूम आउट करूँ यूँ देख लें। smart city जो बेसिकली वो एक वैली है between these mountains and these mountain ranges. Khairi Moorat range और ये दूसरी साइड जो माउंटेन रेंज बनती है, इनके सेंटर में smart city आता है। तो आपको यहाँ से बेटर अंडरस्टैंडिंग मिल सकती है कि smart city किस तरह का प्रोजेक्ट होगा। ये smart city की ओवरऑल जो है एलिवेशन बनती है, लोकेशन बनती है कि दो साइड से पहाड़ है, सेंटर में वाटर बॉडी है। अब आते हैं इंपॉर्टेंट चीज़ पे कि इन ब्लॉक में एक्सेस के लिए एक्सेस पॉइंट जो है इस ब्लॉक का वो कितना होगा और वहाँ से एक्सेस लेने के लिए कितना आसानी से मेंबर आज की डेट में आ सकते हैं और फ्यूचर में कितना आसानी से आ सकेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये motorway interchange है। अगर मैं दोबारा यहाँ से डिस्टेंस नोट करूँ, कितने डिस्टेंस पे कितने डिस्टेंस पे overseas central block ए बनता है, तो that distance is 2.93 kilometre. यानी सिर्फ आपने 2.93 किलोमीटर के डिस्टेंस के साथ आप साइट पे ट्रैवल करके इस ब्लॉक में एक्सेस ले सकते हैं। तो मैंने बात की थी पहले कि मेंबर्स को एक बहुत बड़ी गलतफहमी है कि overseas central जो है वो बहुत करीब है एम टू मोटरवे से, हालांकि रियलिटी में ऐसा नहीं है। overseas central जो है उससे ज़्यादा नज़दीक जो आपका Overseas East है और Overseas East में इससे बड़ी गोल्डन अपॉर्चुनिटी नहीं हो सकती कि सोसाइटी आपको थर्टी परसेंट पे possession वाले प्लॉट ऑफर कर रही है, दस मरला के और कनाल के। और प्लॉट्स भी वो वाले कि जो सोसाइटी के सबसे प्राइम लोकेशन के प्लॉट थे, यानी प्राइम लोकेशन से मुराद ये है कि सोसाइटी के पास वो रिजर्व प्लॉट थे फॉर विलास पर्पज़। अब इसी ब्लॉक ए के अपोजिट साइड पे जाएं अगर, तो ये सारा एरिया जो बनता है वाटर बॉडी के साथ मास्टर प्लान पे ये ज़ू का एरिया है। यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे एक एम्फी थिएटर बना हुआ है और ये सारा एरिया जो है ये गोल्फ कोर्स के विलास के लिए यूज़ होगा। यानी कि यहाँ पे फ्रंट बैक ओपन जब विलास बनाए जाएंगे जो गोल्फ कोर्स के तर्ज पे होंगे, तो इस ब्लॉक को ओवरऑल सेंटर सेक्टर बनता है जिसको हर तरफ से बहुत ही अच्छी एक्टिविटीज़ जो हैं उसके लिए एक्सेस मिलती है। तो ये है ओवरऑल सेक्टर ए की सूरत हाल। एक और चीज़ जो इंपॉर्टेंट है यहाँ पे सेक्टर ए के हवाले से कि सेक्टर ए के बिल्कुल अगर आप सीक्वेंस एक ही रोड को सिर्फ ट्रैवल करें तो आपको फ्यूचर में smart city में अंदर सबसे ज़्यादा जहाँ पे बिजनेस एक्टिविटी या सबसे ज़्यादा रेजिडेंशियल एक्टिविटी नज़र आएगी वो ये रोड है। इस रोड का नाम है आर वन। इस रोड पे आर वन पे आपको देखेंगे यहाँ भी आपको घर बने हुए मिलते हैं, यहाँ भी घर बने हुए मिलते हैं, बाईस कनाल की अपार्टमेंट बिल्डिंग भी मिलती है, दस कनाल का कमर्शियल भी मिलता है, फिर ढाई तीन सौ विलाज यहाँ दस मरला के, फिर फोर्टी सिक्स विलाज यहाँ पे एक कनाल के, और यहाँ पे स्कूल, यहाँ पे मस्जिद। इस रोड के ऊपर ही सारी एक्टिविटी और इस रोड के ऊपर ही ये ब्लॉक आता है, जहाँ से आपको इस बात का अंदाज़ा हो सकता है कि फ्यूचर में अगर आप आज प्रोक्योरमेंट करते हैं तो आप अगर आज भी घर बनाते हैं तो यहाँ पे आपको ईजी एक्सेस मिलती है, जिसमें मैंने अभी वीडियो पीछे ऐड किया है जिसमें ग्राउंड फुटेज प्लस कुछ पार्ट मैंने एरियल फुटेज का भी ऐड कर दिया है ताकि आप लोगों को ईजी अंडरस्टैंडिंग हो सके capital smart city में ब्लॉक ए की एक्चुअल लोकेशन और एक्चुअल वर्थ क्या बनती है। Again back to real time footage, इस वक्त दोबारा अपनी स्क्रीन पे ब्लॉक ए की फुटेज देख सकते हैं। तो मैंने ब्लॉक ए के हवाले से गूगल अर्थ लोकेशन की मदद से plus actual site footage as the first week of July 2023 आपको एक्सप्लेन कर दिया है। होपफुली मेंबर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा ये इंफॉर्मेटिव वीडियो होगी। So viewers, this was it from today. अगर आपको capital smart city या लाहौर smart city में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए तो दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan Solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।